नमस्कार, आप सभी को जय जय सिया राम। आज हम जानेंगे एकविंशतिउपचार के विषय में। यह क्या है? सबसे पहले जानें 21 प्रकार के पदार्थों के द्वारा, द्रव्यों के द्वारा भगवान की जो सेवा की जाती है वही सेवा एकविंशतिउपचार कहलाती है। यह सेवा पूजा जो है अनुष्ठान के रूप में अधिकतर प्रयोग में लाई जाती है, जिसे ब्राह्मणों के द्वारा संपन्न कराया जाता है। जब आप किसी ब्राह्मण को किसी विशेष अनुष्ठान, विशेष पूजा के लिए आमंत्रित करते हैं, तब पंडित जी इसी क्रम के द्वारा, इसी प्रकार से आपका अनुष्ठान संपूर्ण करवाते हैं। सबसे पहले है, आता है इसमें आवाहन, स्वागत, आसन, स्थापन, पाद्य, अर्घ्य, स्नान, वस्त्र, यज्ञोपवीत, आभूषण, गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, आचमन, तांबूल, पुष्पहार, दक्षिणा, आरती, नमस्कार और विसर्जन। यह भगवान की 21 प्रकार की सेवा है। इसी को हम एकविंशतिउपचार कहते हैं। ब्राह्मणों के द्वारा यही पूजा अधिकतर संपन्न करवाई जाती है। अगर आपके घर में मंदिर है तो आप इसी प्रकार की पूजन का आयोजन हरिवासर अर्थात पूर्णिमा इत्यादि तिथियों में अवश्य करना चाहिए। संभवतः अगर हर पूर्णिमा को नहीं हो पा रहा है, एकादशी को नहीं हो पा रहा है, तो समय-समय में भगवान के एकविंशतिउपचार की पूजन का आयोजन करते रहना चाहिए। इससे भगवान प्रसन्न होकर के आपको मन इच्छित फल प्रदान करते हैं। अगर हमारा यह वीडियो आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक अवश्य करें। मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है नीचे कमेंट करें। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, यह बिल्कुल भी फ्री है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।